नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel online study with Dk में। दोस्तों, आप लोगों की बहुत सारी कमेंट्स के कारण आज हम आपके लिए लेकर आए हैं HTET exam जो है कि होने वाली है और इस HTET exam के अंदर 2013 से लेकर 2014 में हिंदी विषय के पूछे गए 54 महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो कि 13 और 14 में पूछे गए हैं, जो हिंदी भाषा से संबंधित है। आज ये प्रश्न हम आपके लिए लेकर आए हैं। दोस्तों, आज का जो हमारा वीडियो है इसके अंदर हमने इस में जो क्वेश्चन सेलेक्ट किए हैं इनमें वर्ण विचार, पर्यायवाची शब्द विचार, विलोम शब्द, समास, उपसर्ग, समुच्चरित भिन्नात्मक भिन्नार्थक शब्द, वाक्यांशों के लिए एक शब्द, प्रत्यय, तत्सम, तद्भव, अशुद्ध शोधन, मुहावरे, लोकोक्तियाँ, तद्भव आदि से संबंधित प्रश्न आपको इस एक वीडियो में मिलेंगे। और ये 2013 से 14 के बीच में हिंदी विषय के अंदर HTET exam में पूछे गए प्रश्नों का एक संग्रह है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, यदि आप किसी भी टी टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये हिंदी का वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा, क्योंकि प्रश्न जो होते हैं लगभग सभी एग्जाम में एक जैसे ही पूछे जाते हैं, कुछ उनमें थोड़ा सा हेरफेर होता है, बाकी जो विषय होता है वो सबके लिए हमारे यूज़फुल होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन हमारा यहाँ पर है, निम्न में से स्पष्ट संघर्षी व्यंजन है। अब यहाँ पर चार व्यंजन दिए हैं और इनमें हमें बताना है कि स्पष्ट संघर्षी व्यंजन कौन सा है। तो यहाँ पर चार विकल्पों को देख लेते हैं। फर्स्ट दिया है ज और दूसरा दिया है ठ, थ, फ। अब यहाँ पर बात जो की गई है स्पष्ट संघर्षी की, तो स्पष्ट संघर्षी की थोड़ी सी बात कर लेते हैं। देखिए, संघर्षी शब्द क्या होता है या कौन से व्यंजन को हम संघर्षी कहते हैं, तो जिन ध्वनियों के उच्चारण में स्वर तंत्रियाँ हमारी में कंपन होता हो तो उस उसे हम कहते हैं संघर्षी व्यंजन। इसे हम संघोष भी कह सकते हैं, या जो थोड़ा सा घर्षण करता हो, जैसे बाहर हम उच्चारित करते हैं उसको, तो उसमें घर्षण होता हो, रगड़ खाता हो, तो उसे हम संघर्षी कहते हैं। तो यहाँ पर हमारा जो उत्तर रहेगा ये रहेगा ज, जो रहेगा ये वो व्यंजन है, संघर्षी व्यंजन। चलिए अगला देखते हैं। भाषा की सबसे छोटी इकाई है, तो भाषा की सबसे छोटी इकाई कौन सी होती है? तो देखिए, हिंदी वर्णमाला के अंदर यदि हम देखते हैं तो वर्ण जो होते हैं वो भाषा की सबसे छोटी इकाई होते हैं। और यदि कभी-कभी प्रश्न ऐसा भी रख दिया जाता है कि भाषा की सबसे छोटी इकाई ध्वनि है, तो वो भी उत्तर हो सकता है, क्योंकि भाषा की सबसे छोटी इकाई ध्वनि है और इस ध्वनि को ही हम वर्ण कहते हैं। तो यहाँ पर हमारा उत्तर जो रहेगा वो रहेगा भाषा की सबसे छोटी इकाई वर्ण है। और प्रश्न आप देख सकते हैं 2013 में ये पूछा गया प्रश्न था। चलिए अगला हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस वर्ण का मूल उच्चारण हिंदी में प्रचलित नहीं है? इसमें से कौन सा ऐसा वर्ण है जिसका मूल उच्चारण हिंदी में प्रचलन में नहीं है? दोस्तों, एक ही वर्ण ऐसा है जिसका अभी तक मूल उच्चारण जो है वो प्रचलन में नहीं आया है, तो वो है री जो है, जिसे हम ऋषि बोलते हैं। तो ये हमारा यहाँ पर उत्तर रहेगा।
चलिए अगला प्रश्न है, निम्न में से महाप्राण वर्ण है। अब महाप्राण वर्ण क्या होते हैं? तो महाप्राण वर्ण जो होते हैं, जिन व्यंजनों का उच्चारण जब हम करते हैं मुख से तो अधिक हवा निकले, और जिन व्यंजनों के उच्चारण में हकार या ध्वनि, हकार की ध्वनि विशेष रूप से सुनाई देती है तो उसे हम कह सकते हैं। हम ऐसे याद रख सकते हैं, महा मतलब कि ज़्यादा और प्राण मतलब जो हमारी वायु होती है, जिसे हम हवा भी कह सकते हैं। तो इस प्रकार से जिन व्यंजनों के उच्चारण में मुख से अधिक से अधिक हवा निकलती हो उसे हम महाप्राण वर्ग का व्यंजन कह सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा उत्तर जो रहेगा वो कौन सा रहेगा? तो यहाँ हमारा जो उत्तर रहेगा वो रहेगा, इसमें आपको एक बात ध्यान रखना है कि हर वर्ग का दूसरा और चौथा व्यंजन जो होता है वो महाप्राण होता है। जैसे कि हम का वर्ग की बात करते हैं तो का पहला वर्ण हुआ, ख दूसरा वर्ण, तो दूसरा वर्ण ख जो है ये कि महाप्राण है। इसी प्रकार से घ को देखते हैं, घ ग छोड़ देंगे क्योंकि ग तीसरा वर्ण हुआ, इसी प्रकार से घ चौथा वर्ण, तो दूसरा और चौथा वर्ण जो रहेगा हर वर्ग का वो महाप्राण होता है। तो यहाँ पर कौन सा आ रहा है? तो हम यदि बात करते हैं यहाँ पर त वर्ण की, त वर्ग की, तो त और त के बाद दूसरा वर्ण आता है थ, तो यहाँ पर हमारा उत्तर जो रहेगा वो रहेगा थ। चलिए आगे देखते हैं। फिर अगला हमारा प्रश्न आ गया ख है। अब ख यहाँ पर क्या है? तो ख जो रहेगा अघोष व्यंजन है, अल्प प्राण व्यंजन है, घोष व्यंजन है या विव्रत है। तो ख जो रहेगा ये हमारा यहाँ पर अघोष व्यंजन रहेगा। ऑप्शन फर्स्ट जो रहेगा ये इसका उत्तर रहेगा। अब बात करते हैं अघोष व्यंजन क्या होते हैं। तो अघोष व्यंजन ऐसी व्यंजन होते हैं जिन ध्वनियों के उच्चारण में स्वर तंत्रियों में कंपन ना हो, उन्हें हम अघोष कहते हैं, और जिसमें घोष हो उसे सघोष भी कह देते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन फर्स्ट हमारा उत्तर है। चलिए अगला है ऊष्म महाप्राण वर्ण। अब फिर यहाँ पर ऊष्म के साथ साथ महाप्राण, तो महाप्राण तो आप देख चुके हैं। दूसरा और जो चौथा वर्ण होता है वो महाप्राण के अंदर आता है, दूसरा वर्ण और चौथा। परंतु अब यहाँ पर उसमें ऊष्म शब्द को जोड़ दिया है। तो देखिए ऊष्म महाप्राण वर्ग जो होता है तो इसमें हम ख, च, ट या श किसको मान सकते हैं? तो यहाँ पर हमारा जो उत्तर रहेगा वो रहेगा श को, क्योंकि जिन वर्ण व्यंजनों को उच्चारण करते समय वायु मुख से किसी स्थान विशेष पर घर्षण या रगड़ खा करके निकलती है और ऊष्मा यानी कि गर्मी पैदा करे तो उसे हम उष्ण संघर्षी भी कह सकते हैं और महाप्राण वर्ण भी उसमें शामिल होते हैं। तो इसलिए हम इनको उष्ण संघर्षी भी कह सकते हैं या उष्म महाप्राण भी कह सकते हैं या उष्म अघोष भी कह सकते हैं। कुछ ऐसे वर्ण भी इसमें शामिल हो जाते हैं। तो यहाँ पर उत्तर जो रहेगा हमारा ये रहेगा श। चलिए आगे देखते हैं।
ज्ञ को वर्णमाला में माना जाता है। अब ज्ञ को वर्णमाला में माना जाता है तो ज्ञ को क्या माना जाता है? तो ज्ञ को वर्णमाला में माना जाता है संयुक्त व्यंजन, क्योंकि ज्ञ जो होता है ये एक संयुक्त व्यंजन होता है। और ये किन किन वर्णों से मिलकर बनता है? तो ये बनता है ज और य, इन दो वर्णों से मिलकर के ज्ञ बनता है, तो इसलिए हम इसको कह देंगे संयुक्त व्यंजन। तो ऑप्शन फर्स्ट जो रहेगा ये हमारा यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा, संयुक्त व्यंजन। चलिए आगे देखते हैं, निम्न में से कौन सा वर्ण स्पर्श संघर्षी है? देखिए कुछ विद्वान जो हैं वो चा वर्ग को, जो चा वर्ग होता है उसको स्पर्श संघर्षी मानते हैं। अब चा वर्ग के अंदर चा भी आ जाता है, छ ज झ आ जाता है और यहाँ भी होता है। तो यहाँ पर चा वर्ग का जो हमारा वर्ण है वो है ऑप्शन फर्स्ट के अंदर देखते हैं झ, तो यहाँ पर स्पर्श संघर्षी वर्ण जो रहेगा वो रहेगा झ। चलिए आगे देखते हैं, अगला हमारा प्रश्न है जातिवाचक एवं व्यक्तिवाचक संज्ञाओं का कौन सा युग्म यहाँ पर गलत दिया है? तो जातिवाचक और व्यक्तिवाचक संज्ञाओं का हमें यहाँ पर युग्म देखना है। तो देखिए फर्स्ट विकल्प देखते हैं कुत्ता पिल्ला, दूसरा है नगर जयपुर, तीसरा है पर्वत हिमालय और चौथा है स्त्री श्वेता। देखिए जाति के अंदर यहाँ पर सेकंड विकल्प को देखते हैं तो इसमें नगर आ रहा है जो एक नगर की जाति को व्यक्त करता है और व्यक्तिवाचक संज्ञा के रूप में जयपुर है। इसी प्रकार से फोर्थ विकल्प के अंदर स्त्री एक जाति है और श्वेता एक व्यक्ति है, तो व्यक्तिवाचक ये भी सही है। थर्ड के अंदर देखते हैं तो हिमालय एक व्यक्तिवाचक संज्ञा हो चुकी है और पर्वत एक जातिवाचक। पर फर्स्ट विकल्प के अंदर हम देखते हैं तो कुत्ता और पिल्ला, तो ये दोनों ही एक जातिवाचक शब्द का बोध यहाँ पर करते हैं क्योंकि इसमें व्यक्तिवाचक शब्द का इस्तेमाल नहीं हो रहा है। पिल्ला है, पिल्ला तो बच्चा हो सकता है, तो उसका कोई यहाँ पर नाम व्यक्तिवाचक के रूप में नहीं है। तो ये फर्स्ट विकल्प जो रहेगा ये यहाँ हमारा उत्तर रहेगा जो कि गलत युग्म के रूप में है। चलिए अगला है कवि शब्द में संज्ञा है। तो कवि शब्द के अंदर कौन सी संज्ञा है? तो कवि शब्द के अंदर जातिवाचक संज्ञा होगी क्योंकि कवि एक जाति है ना कि एक व्यक्ति है। तो ऑप्शन सेकंड जो रहेगा ये हमारा उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला हमारा प्रश्न है निम्नलिखित में से हतभागी का स्त्रीलिंग है। अब हतभागी का स्त्रीलिंग क्या होता है? तो यहाँ पर इसका स्त्रीलिंग होगा ऑप्शन थर्ड जो रहेगा हतभाग्या। हतभागी का स्त्रीलिंग शब्द हतभाग्या।
चलिए फिर अगला प्रश्न हमारा है, वीर शब्द का स्त्रीलिंग है। बहुत अच्छा प्रश्न है, कई बार एग्जामों में पूछा जाता है। वीर शब्द का स्त्रीलिंग शब्द क्या होता है? तो वीर शब्द का स्त्रीलिंग शब्द होता है ऑप्शन थर्ड जो है वीरांगना, ये इसका स्त्रीलिंग होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला हमारा प्रश्न है, पंडित दूध पीता है, इस वाक्य में कारक है। तो इस वाक्य के अंदर कौन सा कारक है? तो फर्स्ट दिया है कर्मकरण, सेकंड दिया है संप्रदान संबंध और थर्ड दिया है कर्ता कर्म, फोर्थ दिया है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ हमारा उत्तर जाएगा कर्ता कर्म। चलिए आगे देखते हैं, निम्न में से कौन सी सकर्मक क्रिया है? अब कौन सी यहाँ पर सकर्मक क्रिया है? तो फर्स्ट है दौड़ना, सेकंड है रूठना, थर्ड है मुस्कुराना और फोर्थ है पीना। तो यहाँ पर जो फर्स्ट रहेगा हमारा दौड़ना, ये एक सकर्मक क्रिया है। चलिए आगे है, निम्न में से अकर्मक क्रिया बताइए। तो यहाँ पर अकर्मक क्रिया जो रहेगी पढ़ना, लेना, खाना, रोना। तो यहाँ पर अकर्मक क्रिया हो जाएगी ऑप्शन फोर्थ जो रहेगा रोना। चलिए आगे है, फिर निम्न में से सकर्मक क्रिया है, तो यहाँ पर फिर सकर्मक क्रिया आ गई है, तो इसके अंदर हो जाएगा हमारा उत्तर जो रहेगा पढ़ना एक सकर्मक क्रिया है। चलिए आगे बढ़ते हैं, निम्न में से गुरुमुखी पद में समास होगा। तो गुरुमुखी पद के अंदर कौन सा समास होगा? फर्स्ट है यहाँ पर तत्पुरुष, सेकंड दिया है बहुब्रीहि, थर्ड दिया द्वंद्व और फोर्थ दिया है द्विगु। तो यहाँ पर रहेगा ऑप्शन सेकंड जो रहेगा बहुब्रीहि, ये इसका समास रहेगा गुरुमुखी का। आगे है, निम्नलिखित में से द्विगु समास का उदाहरण है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और काफ़ी कंफ्यूज करने वाला प्रश्न भी है। तो देखिए इसको समझते हैं थोड़ा सा। द्विगु समास का उदाहरण है, हमसे पूछा जा रहा है द्विगु समास, और द्विगु समास की पहचान होती है कि उसका प्रथम पद जो होता है वो संख्यावाची होता है। अब यहाँ पर त्रिभुवन, एकदंत, त्रिनेत्र, दशानन सभी को देखते हैं तो सभी में ही संख्यावाची पद दिया है। अब यहाँ हमें ऐसे प्रश्न को पहचानना कैसे है? देखिए यहाँ पर कंफ्यूजन तो हमें होगी नहीं, क्योंकि हम यहाँ पर देख रहे हैं द्विगु समास। अब हमें ये देखना है कि इसमें से तीन शब्द ऐसे हैं जिनके अंदर बहुव्रीहि समास है, परंतु वो भी संख्यावाची होता है। अब जैसे मान लिया जाए कि जैसे त्रिनेत्र है, अब ये हम शब्द लेते हैं त्रिनेत्र, तो त्रिनेत्र का मतलब होता है तीन हो नेत्र अर्थात हो जिसके, अर्थात कौन, तो यहाँ उत्तर मिल जाएगा शिव। दसानन, दस हो आनंद जिसके, अर्थात कौन, रावण। एक दंत, एक हो दंत जिसका, अर्थात भगवान गणेश। तो यहाँ पर हम इन तीनों शब्दों को देखते हैं तो हमें यहाँ पर इनका तीसरा अर्थ जो है, जैसे त्रिनेत्र तीन हो नेत्र, ये एक दूसरा अर्थ हो गया, तीसरा अर्थ हो गया शिव, दसानन दसवानन जिसके, और तीसरा अर्थ हो गया रावण।
इस प्रकार से आप त्रिभुवन शब्द को देखेंगे तो त्रिभुवन में आपको तीसरा अर्थ नजर नहीं आएगा, और जब आपको तीसरा अर्थ नजर नहीं आता हो तो वहाँ पर बहुव्रीहि समास न होकर के द्विगु समास रहता है। तो हमारा यहाँ उत्तर जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन फर्स्ट त्रिभुवन। त्रिभुवन का मतलब होगा तीन भवन। तो इसमें सिर्फ हमें संख्यावाची पद ही नजर आ रहा है, उसका अन्य अर्थ यहाँ पर नजर नहीं आ रहा है। तो जब अन्य अर्थ निकले तो वहाँ पर बहुव्रीहि समास होते हैं, और जब सिर्फ संख्यावाची का ही अर्थ निकलता हो वहाँ पर सिर्फ द्विगु समास होता है। तो यहाँ पर हमारा उत्तर जो रहेगा वो रहेगा त्रिभुवन। बहुत ही अच्छा प्रश्न है ये। चलिए अब आगे देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है, ऋण मुक्त समस्त पद का विग्रह है। तो ऋण मुक्त समस्त पद का विग्रह होगा ऋण से मुक्त। तो यहाँ पर उत्तर फोर जो रहेगा हमारा ये सही उत्तर रहेगा, ऋण से मुक्त। चलिए अगला है, बहुव्रीहि समास का उदाहरण नहीं है। अब यहाँ पर फिर हमें देखना है कि बहुव्रीहि समास का उदाहरण नहीं है। अभी जैसा हमने द्विगु के लिए देखा था सेम वैसा यहाँ हमें देखना है। तो बहुव्रीहि में फर्स्ट है पंसेरी, सेकंड है बारहसिंगा, थर्ड है कुसुमायुध और फोर्थ है दीर्घ बाहु। तो यहाँ पर फर्स्ट जो है पंसेरी, पंसेरी मतलब पांच सैर, और पांच सैर मतलब कि ये यहाँ पर द्विगु समास हो जाता है। तो ऑप्शन फर्स्ट जो रहेगा ये बहुव्रीहि समास ना होकर के द्विगु समास है, तो इसलिए उत्तर यहाँ हमारा फर्स्ट रहेगा। चलिए अगला है, रघुपति शब्द किस समास का उदाहरण है? तो रघुपति यहाँ पर रहेगा ऑप्शन थर्ड जो रहेगा बहुव्रीहि समास का ये उदाहरण है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला हमारा प्रश्न है, स्त्री पुरुष में प्रयुक्त समास है। बहुत ही अच्छा प्रश्न है। स्त्री पुरुष के अंदर समास होगा द्वंद्व समास। देखिए द्वंद्व समास जो होता है उसकी एक पहचान तो बता दूं कि दोनों जो शब्द होते हैं, जैसे उदाहरण के लिए हमने लिखा माता और पिता, तो दोनों के बीच में ये योजक लगा रहता है, दोनों को जो जोड़ता है। एक पहली पहचान ये। दूसरी पहचान होती है कि दोनों शब्दों में से दोनों ही प्रधान होते हैं, दोनों पद। जैसे उदाहरण के लिए हमारे लिए माता भी प्रधान होती है और पिता भी प्रधान होते हैं, दोनों ही हमारे साथ होना चाहिए। तो जैसे हम दोनों को बराबर महत्व देते हैं, उसी प्रकार से द्वंद्व समास के अंदर भी दोनों पद जो होते हैं वो बिल्कुल बराबर प्रधान होते हैं, दोनों ही समान होते हैं या दोनों की प्रधानता समान रहती है। तो वहाँ हमारा उत्तर हो जाता है द्वंद्व समास। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए अगला प्रश्न हमारा है, निम्न में से किस शब्द में बहुव्रीहि समास है? दोस्तों बहुव्रीहि समास से संबंधित प्रश्न हम पहले देख चुके हैं, इसी के साथ साथ द्विगु समास से संबंधित प्रश्न भी हम देख चुके हैं। अब देखिए आपको यहाँ पहचानना है बहुव्रीहि समास कौन सा है। तो फर्स्ट है चौराहा, क्या बहुव्रीहि समास इसके अंदर है? तो चौराहा चार राहों का समूह होता है। सेकेंड है पंसेरी, तो पंसेरी पांच शहर का समूह, यहाँ पर दूसरा क्या बहुव्रीहि समास है इसके अंदर। थर्ड देखते हैं शताब्दी। अब देखिए देखने में ये चारों जो हैं ये हमें द्विगु समास के ही उदाहरण लगेंगे, क्योंकि यहाँ पर प्रश्न बहुत कंफ्यूज करेगा, पर देखते हैं इसको। थर्ड जो है शताब्दी। अब शताब्दी को हम देखें तो शताब्दी जो होता है शत मतलब कि सौ, अब्दो का मतलब होता है वर्षों का समाहार, यानी कि सौ वर्षों का एक समूह या एक समाहार जिसे हम कहते हैं शताब्दी। तो ये भी द्विगु समास हो रहा है। पंजाब, अब पंजाब जो है तो देखिए कुछ समास ऐसे होते हैं कि जो बहुव्रीहि में भी और दोनों में ही आते हैं। तो अब यहाँ पंजाब को देखते हैं तो पंजाब जो है ये पांच आबों का समूह है। यहाँ पर आबों का मतलब है नदी, तो नदियाँ जो हैं पांच आबों का या नदियों का समूह, पांच आबों का समूह मतलब कि पंजाब। अब इसके अंदर भी द्विगु समास है, तो यहाँ पर बहुव्रीहि समास कौन सा हो सकता है? चलिए एक प्रश्न का उत्तर आप ही कमेंट्स करके बताना, क्योंकि कौन सा यहाँ पर उत्तर सही होगा तो एक प्रश्न मैं आपको आपके लिए छोड़ता हूँ। चलिए आगे बढ़ते हैं और कमेंट्स करके उत्तर जरूर बताइएगा। चलिए आगे देखते हैं। मानव में प्रत्यय है, तो मानव के अंदर कौन सा प्रत्यय है? तो प्रत्यय जो शब्द के पीछे लगते हैं और इसमें प्रत्यय यहाँ पर रहेगा औ प्रत्यय, ऑप्शन थर्ड जो रहेगा ये। चलिए अगला हमारा प्रश्न है, निम्न में से किस शब्द में प्रत्यय का प्रयोग नहीं हुआ है? तो किस शब्द में प्रत्यय का प्रयोग नहीं हुआ है? वसंत, रटंत, भिड़ंत और घड़ंत। तो यहाँ पर उत्तर रहेगा हमारा फर्स्ट वसंत जो रहेगा, इसके अंदर प्रत्यय का प्रयोग नहीं हुआ है। चलिए अगला है, अ उपसर्ग से बना हुआ शब्द है, तो अ उपसर्ग से कौन सा यहाँ पर शब्द बना हुआ है? तो यहाँ पर उत्तर रहेगा हमारा अवैतनिक, क्योंकि वैतनिक और इसके आगे अ उपसर्ग से बना हुआ शब्द है। अगला प्रश्न देखते हैं, किसी शब्द में कोई भी उपसर्ग नहीं है, तो यहाँ पर कौन सा शब्द ऐसा है जिसके अंदर उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है जो आगे जोड़ते हैं, जैसे असुरक्षित, अप्रत्याशित, स्वागत और स्वार्थ। तो ऑप्शन फोर्थ जो है ये बिल्कुल सही उत्तर है जिसके अंदर कोई भी उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है। अगला है, अधि उपसर्ग से बना शब्द नहीं है। अब कौन सा ऐसा शब्द है जिसमें अधि उपसर्ग का प्रयोग यहाँ पर नहीं हुआ है? तो यहाँ पर सीधे उत्तर को टिक करते हैं, अधीर। अधीर जो है इसके अंदर अधि उपसर्ग से बना हुआ शब्द ये नहीं है, मतलब इसमें अधि उपसर्ग नहीं जुड़ा है। चलिए आगे देखते हैं, निरपराध में प्रयुक्त उपसर्ग है। निरपराध के अंदर कौन सा यहाँ पर उपसर्ग रहेगा? तो इसके अंदर उपसर्ग रहेगा ऑप्शन थर्ड जो रहेगा निर, ये इसके अंदर उपसर्ग है। अंत और विदेश शब्दों में क्रमशः प्रत्यय का शुद्ध विकल्प है। तो अंत और विदेश शब्दों में क्रमशः प्रत्यय का शुद्ध विकल्प है। तो फर्स्ट है त्य और य, इसी के साथ में य और श, थर्ड है य और ई, फोर्थ इनमें से कोई नहीं। तो विदेश और अंत में कोई भी प्रत्यय नहीं है, तो यहाँ पर उत्तर रहेगा इनमें से कोई नहीं। चलिए आगे है, किस शब्द में ल प्रत्यय रूप में नहीं आया है? तो जिस शब्द में नहीं आया उसकी हमें पहचान करना है। कुशल, मृदुल और विमल, कोमल। तो किस शब्द के अंदर ल प्रत्यय नहीं आया है? तो यहाँ पर इसका सही उत्तर रहेगा ऑप्शन थर्ड जो रहेगा विमल, जिसमें ये ल प्रत्यय का प्रयोग नहीं हुआ है। चलिए आगे है, इनमें कौन सा शब्द इन प्रत्यय के योग से नहीं बना है? जिसमें इन प्रत्यय का योग नहीं है वो हमें देखना है। तो यहाँ रहेगा ऑप्शन फर्स्ट जो रहेगा मनोहारिन, जो नमकीन, युगीन, ग्रामीण। तो इन सभी के अंदर इन प्रत्यय का योग हुआ है, परंतु मनोहारिन। चलिए आगे है प्राक्तन। प्राक्तन शब्द में उपसर्ग एवं मूल शब्द का सही विकल्प है। तो यहाँ पर रहेगा इसका उत्तर प्राक धन तन। अब प्राक धन तन जो रहेगा ऑप्शन सेकंड, ये हमारा यहाँ पर सही उत्तर है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से विदेशी शब्द नहीं है। तो जो विदेशी शब्द नहीं है उसकी हमें पहचान करना है। तो यहाँ पर चाकू, पपीता, गमला ये विदेशी शब्द हैं और खिड़की यहाँ पर विदेशी शब्द नहीं है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में निम्न में से तत्सम शब्द है। कौन सा शब्द यहाँ पर तत्सम रहेगा? तो तत्सम यहाँ पर है पृष्ठ जो है ऑप्शन थर्ड, ये हमारा सही उत्तर है। आगे देखते हैं, निम्न में से कौन सा अमृत अमृत का पर्याय नहीं है? जो अमृत का पर्याय नहीं है वो हमें यहाँ पर देखना है। तो यहाँ पर फर्स्ट है नवनीत, क्षोम, अमी, मधु। तो यहाँ पर कौन सा उत्तर रहेगा? तो यहाँ पर रहेगा फर्स्ट जो है नवनीत, ये इसका पर्याय नहीं है। चलिए आगे है, निम्न में से हाथी का पर्याय है। तो हाथी का पर्याय कौन सा रहेगा? कुरंग, कुंजर, कलहंस, केहरी। तो यहाँ पर उत्तर रहेगा ऑप्शन सेकंड कुंजर, ये हाथी का पर्याय है। आगे है, निम्नलिखित में से क्षणिक शब्द का विपरीतार्थक शब्द है। तो क्षणिक का विपरीतार्थक शब्द क्या होगा? तो क्षणिक का मतलब होता है जो तुरंत हो या क्षण भर के लिए हो, तो इसका रहेगा शाश्वत। शाश्वत मतलब जो ज़्यादा लंबे समय तक या हमेशा से ही, तो ये रहेगा शाश्वत। चलिए आगे है, अवर शब्द का विलोम शब्द होगा, अवर शब्द का विलोम होता है प्रवर, तो ऑप्शन थर्ड जो रहेगा यहाँ पर सही उत्तर। आगे देखते हैं, सुरभि और सुरभि युग्म का सही अर्थ है। देखिए दो शब्द दिए हैं और दोनों के अंदर सिर्फ एक मात्रा का ही अंतर है, फिर भी दोनों का यहाँ पर क्या उत्तर रहेगा? तो यहाँ पर इनका जो उत्तर रहेगा ये रहेगा सुगंध और गंगा। देखिए फर्स्ट जो सुरभि है इसका अर्थ है सुगंध और सुरभि इसका अर्थ होगा गंगा। चलिए बहुत ही अच्छा प्रश्न। अगला है अंतर अनंतर शब्द का सही अर्थ चुनिए। देखिए दोनों फिर ऐसे शब्द दिए हैं और इनके फिर हमें यहाँ पर उत्तर देखना है। तो अंतर मतलब भेद होता है और अनंतर मतलब बाद में, तो ऑप्शन फर्स्ट जो रहेगा भेद बाद में, ये इन दोनों शब्दों का सही अर्थ युग्म है। अधोलिखित शब्द युग्म का सही अर्थ चुनिए। फिर यहाँ पर दो ऐसे शब्द दिए हैं अनुलंब और अनुलग्न। तो अनुलंब और अनुलग्न का जो अर्थ होगा तो ये रहेगा, अनुलंब का मतलब होता है अनिश्चित और अनुलग्न का मतलब होता है किसी के साथ जुड़ा हुआ। ऑप्शन थर्ड जो रहेगा यहाँ हमारा सही उत्तर रहेगा। चलिए, युद्ध करने का इच्छुक के लिए सर्वाधिक उपयुक्त शब्द यहाँ पर क्या रहेगा? तो युद्ध करने के लिए उत्सुक को हम कहते हैं युयुत्सु, तो यहाँ पर रहेगा ऑप्शन फोर्थ जो है हमारा सही उत्तर। चलिए आगे बढ़ते हैं। अनुकंपा का शाब्दिक अर्थ है। देखिए अनुकंपा का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? तो अनुकंपा का शब्द का शाब्दिक अर्थ होता है जब आप किसी के दुख से दुखी होकर के उस पर कृपा करते हैं। जैसे कई शासकीय नौकरियों के अंदर भी अनुकंपा नियुक्ति दी जाती है, तो मतलब उसका ये होता है कि हम दुख में सहभागी हैं और दुख से दुखी होकर के हम भी उस पर कृपा कर रहे हैं। तो ऑप्शन सेकंड जो रहेगा, किसी के दुख से दुखी होकर के उस पर कृपा करना अनुकंपा कहलाता है। निस्पृह शब्द का क्या अर्थ होता है? तो निस्पृह का मतलब होता है जो स्पर्श से रहित हो, जिसको छुआना ना हो, तो इसे हम कह सकते हैं जो स्पर्श से रहित हो। ऑप्शन फर्स्ट हमारा यहाँ पर सही उत्तर है। अगला है निम्न में शुद्ध रूप में लिखा हुआ वाक्य है। तो यहाँ पर शुद्ध रूप में लिखा हुआ वाक्य कौन सा है? तो हमें यहाँ वाक्य को शुद्ध रूप में देखना है, तो यहाँ रहेगा ऑप्शन फोर्थ, यह सुंदरतम साड़ी है, ये वाक्य यहाँ पर शुद्ध है। चलिए आगे बढ़ते हैं। वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध शब्द है, जिसमें वर्तनी की अशुद्धियाँ हैं वो कौन सा शब्द यहाँ पर है? तो वो रहेगा तदुपरांत जो रहेगा ये वाक्य की सॉरी वर्तनी की दृष्टि से यहाँ पर अशुद्ध शब्द है। चलिए आगे है, निम्न में से शुद्ध रूप में लिखा गया वाक्य है, तो कौन सा वाक्य यहाँ पर शुद्ध रूप में लिखा गया है? तो किसी आदमी को भेज दो, ऑप्शन फर्स्ट ही यहाँ पर शुद्ध रूप में लिखा गया।
कार्य करने के बाद उसके बारे में जांच करना अर्थ वाली कहावत है। तो कार्य करने के बाद उसके बाद में उसके बारे में जांच करना अर्थ वाली कहावत है पानी पीकर जाति पूछना। तो ऑप्शन सेकंड जो रहेगा यहाँ पर सही उत्तर है। अगला हमारा प्रश्न है, शक्तिशाली की विजय अर्थ वाली लोकोक्ति है। तो शक्तिशाली की विजय अर्थ वाली लोकोक्ति यहाँ पर रहेगी जिसकी लाठी उसी की भैंस। ऑप्शन थर्ड जो रहेगा ये सही उत्तर है। अगला प्रश्न हमारा है, वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध शब्द है। तो यहाँ पर अशुद्ध शब्द रहेगा ऑप्शन सेकंड जो रहेगा तदुपरांत, ये एक अशुद्ध शब्द है। चलिए आगे देखते हैं। अगला हमारा प्रश्न है, वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द है। अब दोस्तों यहाँ पर पूछा जा रहा है वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द है। तो मुझे ये प्रश्न थोड़ा सा यहाँ पर त्रुटिपूर्ण लगता है, क्योंकि इसके अंदर हम देखते हैं तो एक विकल्प से ज़्यादा इसके अंदर शुद्ध शब्द लिखे हुए हैं। यदि हम श्रृंगार को देखते हैं और प्रत्युष को देखते हैं तो दोनों ही यहाँ पर शुद्ध हैं, आह्वान भी यहाँ पर शुद्ध है। तो ये प्रश्न कुछ इस प्रकार से होना चाहिए कि वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध शब्द है। अब यदि हम यहाँ पर अशुद्ध शब्द को चुनते हैं तो हमारा उत्तर यहाँ पर ऑप्शन फर्स्ट जो है इच्छा, जो गलत लिखा हुआ है, जो अशुद्ध लिखा हुआ है, तो ये हमारा उत्तर हो जाएगा। जबकि यहाँ पर प्रत्युष, आह्वान और श्रृंगार तीनों ही यहाँ पर शुद्ध रूप में लिखे गए हैं। तो थोड़ा सा आप प्रश्न को यहाँ पर अशुद्ध शब्द से ध्यान में रखें कि ये एक अशुद्ध शब्द से संबंधित प्रश्न है, थोड़ा सा यहाँ पर त्रुटिपूर्ण लिखा हुआ है। तो दोस्तों ये थे आज के हमारे हिंदी विषय से संबंधित HTET 2013 से 14 के बीच में पूछे गए प्रश्नों का समावेश। और प्रश्न आपको किस प्रकार के लगे, कैसे लगा, वीडियो आपको कैसा लगा, कमेंट्स करके जरूर बताइएगा। और यदि आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और शेयर करना ना भूलें। आप चैनल पर इतने समय तक बने रहे उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. मिलते हैं जल्दी ही एक और किसी नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।